C I E T N C E R T presents.
Dictionary of Economics for Schools Trilingual. अर्थशास्त्र का शब्दकोश विद्यालयों के लिए त्रिभाषी।
मुआशियात की लुग़त स्कूलों के लिए सहल आसानी।
L. Labour.
Page 66.
Labourer.
Page 66.
Labour intensive.
Page 66.
Land.
Page 66.
Land ceiling.
Page 66.
Land reform.
Page 66.
Land settlement.
Page 66.
Law of demand.
Page 67.
Law of diminishing marginal product.
Page 67.
Law of diminishing marginal utility.
Page 67.
Law of variable proportions.
Page 67.
Leakage.
Page 68.
Legal tender.
Page 68.
Lender of the last resort.
Page 68.
Lending rate.
Page 68.
Liability.
Page 68.
Liberalization.
Page 68.
Life expectancy.
Page 68.
Line graph.
Page 69.
Linear demand function.
Page 69.
Liquidity.
Page 69.
Liquidity preference.
Page 69.
Liquidity trap.
Page 70.
Literacy.
Page 70.
Literacy rate.
Page 70.
Livelihood.
Page 70.
Loan.
Page 71.
Long run.
Page 71.
Long run cost curve.
Page 71.
Lorenz curve.
Page 71.
Lottery method.
Page 72.
Lump sum tax.
Page 72.
Luxury goods.
Page 72.
Let's start with alphabet L, page 66. L. Labor. Physical and mental exertion or effort by human beings involving sacrifice of leisure for remuneration to create goods and services. In economics, it is regarded as a factor of production. It is not possible to undertake production without labor. श्रम वस्तुओं और सेवाओं का सृजन करने के लिए अवकाश के क्षणों का त्याग करके पारिश्रमिक के लिए किया गया शारीरिक और मानसिक परिश्रम या प्रयास। अर्थशास्त्र में उत्पादन के कारकों में ये प्रमुख कारक है। बिना श्रम के उत्पादन करना संभव नहीं है।
मेहनत।
मुआवजे के लिए अपने खाली औकात कुर्बान करके जिस्मानी और दिमागी मेहनत या कोशिश करना ताकि अशिया और खिदमात की पैदावार हो सके। मुआशियात के अंदर ये पैदावार का एक अहम आमिल है।
Laborer A person who sells labor. A laborer may be skilled or unskilled. श्रमिक श्रम का विक्रय करने वाला व्यक्ति। कोई श्रमिक कुशल या अकुशल हो सकता है।
मेहनत कश मजदूर, ऐसा शख्स जो अपनी मेहनत मुहैया करता है। मेहनत कश मजदूर हुनरमंद भी हो सकता है, गैर हुनरमंद भी।
Labor intensive. Any production process where larger proportion of labor in comparison to capital is required to produce. For example, agriculture and handicraft industry in India. श्रम प्रधान उत्पादन की वो प्रक्रिया जिसमें उत्पादन के लिए पूंजी की तुलना में अधिक अनुपात में श्रमिकों की आवश्यकता होती है। उदाहरण के लिए भारत में कृषि और हस्तशिल्प उद्योग।
मेहनत मुनहसर, कोई भी ऐसा पैदावारी अमल जिसमें पैदावार के लिए सरमाए के मुकाबले मेहनत का तनासुब ज़्यादा हो। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में ज़राअत और दस्ती मसनूआत की सनाअत।
Land. All natural resources on, below or above the earth's surface. Although it is a free gift of nature, but it earns a rent due to scarcity of supply. भूमि भूतल पर उसके नीचे या ऊपर सभी प्राकृतिक संसाधन। ये प्रकृति का निःशुल्क उपहार है, लेकिन इसकी पूर्ति दुर्लभ होने के कारण भूमि पर लगान प्राप्त होता है।
ज़मीन, सतह ज़मीन से ऊपर और उसके अंदर तमाम तबई और फितरी वसाइल, गोया कुदरत का बेश बहा अतिया है, लेकिन रसद की कमी की वजह से किराया देना होता है।
Land ceiling. Restriction, upper limit imposed by government on the quantity of land that a person can own as private property. Such restrictions are imposed through government legislation to reduce inequality in society and to protect the interest of tenants and agricultural workers. It differs from state to state in India. Land Ceiling Act has not been very effective in practice. भूमि की उच्चतम सीमा निजी संपत्ति के रूप में किसी व्यक्ति अथवा फर्म के स्वामित्व में सरकार द्वारा भूमि की मात्रा पर लगाया गया प्रतिबंध अधिकतम सीमा।
ऐसे प्रतिबंध समाज में असमानता को कम करने और काश्तकारों एवं कृषि श्रमिकों के हितों की रक्षा के लिए सरकारी कानून के द्वारा लगाए जाते हैं। भारत में अलग अलग राज्यों में ये अलग अलग हैं। भूमि की उच्चतम सीमा विधेयक वास्तव में बहुत प्रभावकारी सिद्ध नहीं हुआ है।
अराजी हदबंदी। ज़मीन की मिल्कियत पर हुकूमत के ज़रिए लगाई गई हदबंदी, यानी ऊपरी हद। यानी कोई शख्स या फर्म निजी जायदाद के तौर पर कितनी ज़मीन रख सकता है। हुकूमत इस तरह की पाबंदियाँ सरकारी कवानीन के ज़रिए लगाती हैं ताकि समाज में नाबराबरी कम हो और किराएदारों और ज़राती मज़दूरों के मफादात का तहफ़्फ़ुज़ हो सके। हिंदुस्तान में इस किस्म की पाबंदियाँ अलग अलग रियासतों में अलग अलग नौइयत की हैं। ज़मीन की ऊपरी हद के सिलसिले का कानून बहुत ज़्यादा मुअस्सर नहीं है।
Land reform. Practices intended to change pattern of land ownership in a country so as to reduce inequalities. This generally involves redistribution of land, abolition of intermediaries, tenancy reform, ceiling on land holding, consolidation of land holding and cooperative farming etc. through legislation or administrative arrangements. भूमि सुधार असमानताओं को कम करने के लिए भूमि के स्वामित्व के ढांचे को बदलने के लिए किए गए उपाय। सामान्यतः इसके अंतर्गत वैधानिक या प्रशासनिक व्यवस्थाओं द्वारा भूमि का पुनर्वितरण, मध्यस्थों का उन्मूलन, काश्तकारी सुधार, जोतों की उच्चतम सीमा निर्धारण, जोतों की चकबंदी और सहकारी कृषि आदि शामिल होते हैं।
अराजी इस्लाहात, वो तमाम इक़दामात जो हुकूमत ज़राअत और खेती बाड़ी को फ़रोग़ देने के लिए और ऐसे ही मुल्क में ज़मीन की मिल्कियत के तौर तरीक़ों में सुधार लाने के लिए अमल में लाती है। इन इक़दामात में आम तौर पर ज़मीन की तक़सीम नौ, बिचौलियों का ख़ात्मा, किराएदारी सुधार, ज़मीन रखने की हदबंदी और इमदाद बाहमी ज़राअत वग़ैरह शामिल हैं। हुकूमत ये इक़दामात कानून साजी या फिर इंतज़ामी तौर पर अमल में लाती है।
Land settlement. Agreements made by Government of British India with individuals, villages or with tenant farmers in rural areas to grant ownership of land mainly for revenue collection. For example, under the British regime, Zamindari system was adopted as one form of land settlement in the area of Bengal Presidency.
भू व्यवस्था ब्रिटिश भारत की सरकार द्वारा मुख्य रूप से राजस्व की उगाही हेतु भूमि का स्वामित्व प्रदान करने के लिए ग्रामीण क्षेत्रों में व्यक्तियों, गांवों या काश्तकार किसानों के साथ किया गया समझौता। उदाहरण के लिए ब्रिटिश शासन काल में बंगाल प्रेसिडेंसी क्षेत्र में भू व्यवस्था के रूप में जमींदारी प्रथा लागू की गई थी। पेज 67.
अराजी बंदोबस्त। वो मुआहदे जो हिंदुस्तान की बरतानवी हुकूमत ने देही इलाकों में अफराद, गाँव या जोतदारों के साथ ज़मीन की मिल्कियत अता करने और ख़ास तौर पर लगान या महासिल जमा करने के लिए किए थे। मसलन बरतानवी हुकूमत के तहत बंगाल प्रेसिडेंसी के इलाके में ज़मीन के बंदोबस्त के लिए ज़मींदारी निज़ाम को अपनाया गया था।
Law of Demand A law that gives relationship between price and quantity demanded of a commodity. It states that other things remaining constant, ceteris paribus, when the price of a commodity increases, the quantity demanded of it decreases and vice versa. मांग का नियम वो नियम जो किसी वस्तु की कीमत और उसकी मांग की गई मात्रा के बीच के संबंध को बताता है। इस नियम के अनुसार यदि अन्य बातें अपरिवर्तित रहें तो जब वस्तु के मूल्य में वृद्धि होती है तब उसकी मांग कम हो जाती है और मूल्य में कमी होने पर मांग बढ़ जाती है।
मांग का कानून, एक कानून जो किसी शय के मतलूब मिकदार और उसकी कीमत के दरमियान रिश्ता या ताल्लुक पैदा करता है। इस कानून के मुताबिक अगर दीगर बातें यकसा रहें तो जब किसी शय की कीमत बढ़ती है तो उसकी मतलूबा मिकदार घटती है और उसकी कीमत में कमी होने पर उसकी मांग बढ़ जाती है।
Law of diminishing marginal product. A law stating that as a firm employs more and more units of a variable input, keeping other inputs and technology constant, its marginal product will eventually come down. It is a phenomenon that takes place in the short run in a production process where one factor is variable and others are fixed factors. See also Law of Variable Proportions. ह्रासमान सीमांत उत्पाद नियम। इस नियम के अनुसार अन्य आगतों और तकनीकी को नियत रखते हुए जैसे जैसे कोई फर्म परिवर्ती आगतों की अधिकाधिक इकाइयों का नियोजन करती है तो उसका सीमांत उत्पादन अंततः कम होता जाता है।
ये ऐसी परिघटना है जो उत्पादन प्रक्रिया के अल्पकाल में घटित होती है, जहाँ एक साधन परिवर्तनशील होता है तथा अन्य साधन अपरिवर्तनशील होते हैं। देखें परिवर्ती अनुपात नियम।
घटती हाशियाई पैदावार का कानून। ये कानून बताता है कि जब कोई फर्म किसी मुतग़य्यिर मादखल की इकाइयों को ज़्यादा से ज़्यादा काम में लाती हैं और दीगर मादखल नेज़ टेक्नोलॉजी को यकसा यानी कांस्टेंट रखती है तो आखिरकार उसकी हाशियाई पैदावार नीचे आ जाती है। एक ऐसा मज़ाहिर है जो कलील मुद्दत में किसी पैदावारी अमल में जल्द ही रौनमा हो जाता है, जहाँ एक आम मुतग़य्यिरा होता है और दीगर अवामिल गैर मुतग़य्यिर होते हैं। नेज़ देखिए मुतग़य्यिर तनासुब का कानून।
Law of diminishing marginal utility. A law which states that as a consumer increases consumption of a commodity, the satisfaction or utility derived from consuming each additional unit of that commodity, other things remaining the same, would decline. सीमांत उपयोगिता ह्रास नियम। इस नियम के अनुसार यदि अन्य बातें नियत रहें तो जैसे-जैसे किसी वस्तु का उपयोग बढ़ता है, उस वस्तु की प्रत्येक अतिरिक्त इकाई के उपभोग से प्राप्त होने वाली संतुष्टि या उपयोगिता कम हो जाती है।
घटती हाशियाई अफादियत का कानून। ये कानून बताता है कि जैसे जैसे सारिफ के ज़रिए किसी शय का सर्फ बढ़ता है तो उस शय की हर इजाफी इकाई के साथ सर्फ से हासिल अफादियत घटती जाती है, जबकि दीगर चीज़ें वैसी ही बरकरार हैं।
Law of variable proportions. It shows the relationship between the variable input and output of a firm in the short run. This law outlines three stages of production. It states that keeping all other inputs constant, increase of a variable input in equal increments leads initially to rise in marginal product, then a fall in marginal product, and finally negative marginal product. As a result of this, total output initially increases at an increasing rate, then increases at a decreasing rate, and finally starts falling. परिवर्ती अनुपात नियम।
ये अल्पकाल में किसी फर्म के परिवर्ती आगत और निर्गत के बीच के संबंध को बताता है। ये नियम उत्पादन के तीन चरणों को दर्शाता है। ये बताता है कि अन्य बातों को नियत रखने पर परिवर्ती आगत में वृद्धि से शुरू में इसकी सीमांत उत्पादकता में वृद्धि होती है, इसके बाद कम होती है और अंत में संकुचित या ऋणात्मक हो जाती है। इसके परिणाम स्वरूप कुल उत्पादन आरंभ में बढ़ती दर से बढ़ता है, फिर घटती दर से बढ़ता है तथा अंत में कम होने लगता है।
मुतग़ीर तनासुब का कानून। ये कानून किसी फर्म के मुतग़ीर मादखल और माहसल के दरमियान रिश्ते को ज़ाहिर करता है। ये कानून पैदावार के तीन मरहलों को ज़ाहिर करता है और बताता है कि अगर बाकी सब मादखल यकसा रहें तो मुतग़ीर मादखल में इजाफ़े से अव्वल हाशियाई पैदावार की मिकदार में इजाफ़ा होता है और फिर कमी आती है और फिर बिलाखिर मुनफ़ी माहासिल हो जाता है।
Page 68. Leakage, a term mostly used in circular flow of income models to denote savings, taxes and imports as outflows or leakages out of the main flows of the economic activity. These act as leakages or subtractions from total demand in the economy and hence reduce the total output. This gives rise to famous paradox of thrift, where more savings are good for an individual, but for the economy as whole, more savings mean less consumption, and thus it means less demand, less output. रिसाव इस शब्द का प्रयोग अधिकांशतः आय मॉडल के वर्तुल प्रवाह में बचतों, करों और आयातों को आर्थिक प्रणाली के मुख्य प्रवाह से रिसने या बाहर जाने के रूप में दर्शाने के लिए किया जाता है। ये अर्थव्यवस्था में कुल मांग में से रिसाव या घटा के रूप में काम करती है और इसीलिए कुल उत्पादन को कम कर देती है। इसी के फलस्वरूप प्रसिद्ध बचत का विरोधाभास उत्पन्न होता है, जहां एक व्यक्ति के लिए तो बचत अच्छी है, किंतु एक अर्थव्यवस्था के लिए ज्यादा बचत का अर्थ है कम उपयोग, जिसका अर्थ है कम मांग व अर्थव्यवस्था में कम उत्पादन।
रिसाव, एक इस्तिलाह जो आमदनी की रवा मॉडल में इस्तेमाल होती है, जहाँ अहम मुआशी सरगर्मियों में बचत, टैक्स और दरामदात का बाहरी बहाव या रिसाव होता है। ये अमल बतौर रिसाव या तख़फ़ीफ़ के हैं, जो मईशत की मजमूई तलब से निकलते हैं और इस तरह मजमूई पैदावार को घटाते हैं। ये खिलाफ क़यास किफ़ायत है, जहाँ एक फ़र्द की बचत तो अच्छी हो सकती है, लेकिन मजमूई हैसियत में ज़्यादा बचत का मतलब कम सर्फ, मांग और फिर कम पैदावार है।
Legal tender. Different instruments recognized under the law of a country which can be used to make or accept payments. Currency notes and coins in India are legal tender money. It is only due to backing of the central bank, that is RBI, that we are willing to accept pieces of paper or metal, currency notes and coins as medium of payment. वैध मुद्रा किसी देश के कानून के तहत मान्य विभिन्न उपकरण जिनके द्वारा भुगतान दिए या स्वीकार किए जा सकते हैं। भारत में करेंसी नोट तथा सिक्के वैध मुद्रा हैं। ऐसा केवल केंद्रीय बैंक, भारतीय रिजर्व बैंक के पश्चावर्तन बैकिंग के कारण है कि हम कागज के टुकड़ों या धातु, करेंसी नोट तथा सिक्कों को भुगतान के माध्यम के रूप में स्वीकार करने को तैयार होते हैं।
Legal tender किसी मुल्क के कानून के तहत कोई अदायगी करने या अदायगियाँ कबूल करने के लिए तस्लीम शुदा मुख्तलिफ तरीक़ाकार, जैसे हिंदुस्तान में करेंसी नोट और सिक्के। ये महज मरकज़ी बैंक यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की कानूनी पुश्त पनाही है कि हम एक कागज़ के टुकड़े यानी करेंसी नोट और धात के टुकड़े यानी सिक्के को अदायगी का ज़रिया बनाते हैं।
Lender of the last resort, a term to denote the ultimate role of the central bank of a country in extending loans and advances to other banks and financial institutions when all other sources are exhausted. अंतिम ऋणदाता, जब कर्ज प्राप्त करने के अन्य सभी स्रोत समाप्त हो जाते हैं, तब बैंकों और वित्तीय संस्थाओं को ऋण और अग्रिम राशि उपलब्ध कराने में किसी देश के केंद्रीय बैंक की अंतिम भूमिका के लिए प्रयुक्त शब्द।
आखिरी कर्ज दहिंदा। ये इस्तिलाह उस वक्त बोली जाती है जब तमाम दीगर ज़राए ख़त्म हो जाएँ और मुल्क के मरकज़ी बैंक को दूसरे बैंकों और माली इदारों को कर्ज या पेशगी रकूम देना पड़े। मरकज़ी बैंक के इसी आखिरी रोल के लिए ये इस्तिलाह इस्तेमाल की जाती है।
Lending rate. The interest rate at which banks lend to their credit-worthy customers. It is also called the prime lending rate. उधारी दर वो ब्याज दर जिस पर कोई बैंक अपने उधार देने योग्य ग्राहकों को उधार देता है। इसे प्रधान उधारी दर भी कहते हैं।
शरह कर्ज देही। वो शरह सूद जिस पर बैंक अपने कर्ज के अहल ग्राहकों को कर्ज देते हैं। इसको इब्तदाई शरह कर्ज देही भी कहते हैं।
Liability a financial term denoting debts or obligations of an individual or institution. For example, loan taken is a liability for an individual. Deposits are liabilities for commercial banks and bonds sold are liabilities of a firm. Similarly, securities sold by government are similar to loans taken by the government and hence it's a liability. देयता एक वित्तीय शब्द जो किसी व्यक्ति या संस्था के ऋणों या वित्तीय दायित्वों को दर्शाता है। उदाहरण के लिए ऋण ऋण लेने वाले व्यक्ति के लिए एक देयता है। बैंक जमा वाणिज्यिक बैंकों के लिए एक देयता है तथा बेचे गए बॉन्ड्स फर्म की देयता है। इसी प्रकार सरकार द्वारा बेची गई प्रतिभूतियाँ सरकार द्वारा लिए गए ऋण के समकक्ष हैं तथा इसीलिए सरकार की देयता है।
वाजिबात एक माली इस्तिलाह है जो किसी फ़र्द या इदारे के कर्ज़ों या माली जिम्मेदारियों को ज़ाहिर करती है। मसलन, कर्ज़ एक फ़र्द के लिए वाजिबात हैं, जमा शुदा रकूम बैंक के वाजिबात हैं और फ़रोख्त किए गए बॉन्ड एक फर्म के वाजिबात हैं। इसी तरह हुकूमत के ज़रिए तमिस्कात यानी सिक्योरिटीज़ का फ़रोख्त किया जाना वैसा ही है जैसा हुकूमत के ज़रिए कर्ज लिया जाना, इसलिए ये भी वाजिबात हैं।
Liberalization Measures taken by government to do away with restrictions on trade and business such as licensing, quota, permit, tariffs, etc. उदारीकरण व्यापार और व्यवसाय पर लगाए गए लाइसेंस, कोटा, परमिट और प्रशुल्क जैसे प्रतिबंधों को समाप्त करने के लिए सरकार द्वारा किया गया उपाय।
नर्मकारी। तिजारत और कारोबार पर लगी पाबंदियों को कम या ख़त्म करने के लिए हुकूमत के ज़रिए उठाए गए इकदामात, मसलन लाइसेंसिंग, कोटा, परमिट और टैरिफ वगैरह की पाबंदियों को नर्म करना।
Life expectancy. Number of years on average a newborn baby is expected to live. Page 69. जीवन संभाविता। किसी नवजात शिशु के जीवित रहने की संभावित औसत वर्षों की संख्या।
मतूका ज़िंदगी। एक नौमौलूद बच्चे के बारे में उम्मीद कि वो औसतन कितने साल ज़िंदा रहेगा।
Line graph. A graph in which standard intervals of time, hour, day, date, week, month, year, etc. are plotted along x-axis and the value of variable are shown on the y-axis. The line which is obtained by joining the various points so plotted is known as the line graph. It helps in understanding the movement of the variable over the specific time periods. रेखा आलेख, ऐसा आलेख जिसमें समय, घंटा, दिन, तिथि, सप्ताह, माह, वर्ष आदि के मानक अंतराल को एक्स अक्ष पर अंकित किया जाता है और चर के मूल्यों के संचलन को वाई अक्ष पर अंकित किया जाता है। इस प्रकार अंकित विभिन्न बिंदुओं को मिलाने से जो रेखा प्राप्त होती है उसे रेखा आलेख कहा जाता है। ये किसी विशेष समयावधि में चर के परिवर्तनों को समझने में सहायता करता है।
Line graph, एक ग्राफ जिसमें वक्त के मयारी वक्फे जैसे कि घंटा, दिन, तारीख, महीना, साल वगैरह एक्स महूर के साथ दिखाए जाते हैं और मुतग़ीरा की कद्र की चाल को वाई महूर पर दिखाया जाता है। मुख्तलिफ नुक्तों को जोड़ने से हासिल शुदा ख़त को Line graph कहते हैं। इससे वक्त के मखसूस वक्फों में मुतग़ीरा की हरकत को समझने में मदद मिलती है।
Linear demand function. A linear functional relationship between quantity demanded Q and the prices of that commodity P. It can be represented by the following equation. Q is equal to A minus BP, where A is greater than 0 and 0 is less than equal to P, which is less than equal to A by B, where A is equal to intercept coefficient, autonomous expenditure, B is equal to slope coefficient. The slope of such a function is constant, which means that change in quantity demanded in response to change in price is same irrespective of whether we begin with very low price or very high price. For example, for every 1 rupee change in price, change in quantity demanded may be 2 units. And this would be true for a price change from rupees 9 to rupees 10 or from rupees 90 to rupees 91. रेखीय मांग फलन। रेखीय फलन किसी वस्तु की मांगी गई मात्रा Q और उसकी कीमतों P के बीच रैखिक कार्यात्मक संबंध है। इसे निम्न समीकरण द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। Q बराबर A घटा BP, जहां A शून्य से ज्यादा है और शून्य P से कम अथवा बराबर है। ये P A बटा B के कम या बराबर है, जहां A बराबर अंतःखंड गुणांक स्वायत्त व्यय और B बराबर ढलान गुणांक। इस प्रकार के फलन का ढलान स्थिर होता है, जिसका अर्थ है कि कीमत में परिवर्तन के प्रति मांग की संवेदनशीलता स्थिर रहती है, चाहे हम बहुत कम कीमत से शुरुआत करें या बहुत अधिक कीमत से। उदाहरण के लिए, यदि कीमत में प्रति रुपए परिवर्तन के कारण मांग में दो इकाई का परिवर्तन होता है, तो कीमत 9 से 10 रुपए या 90 रुपए से इक्यानवे रुपए प्रति इकाई होने पर दोनों ही स्थितियों में परिवर्तन दो इकाई ही होगा।
ख़ती मांग अमल मतलूबा मिकदार Q और शय की कीमतों P के दरमियान ख़त अमली रिश्ता बतलाता है। इसको ज़ैल के मुसावात के ज़रिए समझाया जा सकता है। Q बराबर A घटा BP, जहां A बड़ा है सिफर से, P बराबर या बड़ा है सिफर से और P बड़ा या बराबर है A बटा B से, जहां A मकतूआ ज़रीब और B ढलान का ज़रीब है। इस किस्म का ढलान यानी स्लोप यकसा होता है, जिसके मानी ये हैं कि कीमतों के रद्द अमल में मतलूबा मिकदार यकसा है, चाहे हम कीमत की बहुत कम सतह से शुरू करें या ज़्यादा सतह से। मसलन कीमतों में एक रुपये की तब्दीली पर मतलूबा शय की इकाइयों में दो का फ़र्क आता है।
और ये उस वक्त भी सही है जब कीमत में 9 से 10 रुपए की तब्दीली हो या 90 और इक्यानवे रुपए की तब्दीली हो।
Liquidity. The ability of an asset to be converted into cash quickly. Coins, currencies and demand deposits are the most liquid assets. Greater the liquidity of an asset, easier it is to act as a means of payment. तरलता किसी परिसंपत्ति की शीघ्रता से नकद रूप में परिवर्तित होने की योग्यता। सिक्के, मुद्राएँ और मांग जमा सबसे अधिक तरल परिसंपत्तियाँ हैं। किसी परिसंपत्ति की जितनी अधिक तरलता होती है, उतनी ही सुगमता से वो भुगतान के माध्यम के रूप में कार्य करती है।
सयालियत किसी असासे की फौरी तौर पर नकद में तब्दील हो जाने की सलाहियत। सिक्के, नोट और डिमांड डिपॉजिट बहुत सयाल असासे हैं। जिस मईशत में असासों की सयालियत ज़्यादा होगी तो वहाँ अदायगी भी आसान होगी।
Liquidity preference. This refers to desire of the people to hold their wealth in form of liquid assets such as cash. John Maynard Keynes used this concept to explain theory of money demand. People demand money to conduct daily transactions, transactions motive to meet unforeseen exigencies, precautionary motive, or simply based on expectations of risk and reward from alternative assets such as bonds, speculative motive. Demand for money is positively related with income and negatively related with rate of interest. At some very low rate of interest, preference for liquidity becomes infinitely elastic. Liquidity trap. See also liquidity trap. तरलता अधिमान ये लोगों की अपनी संपत्ति को तरल परिसंपत्तियों जैसे नकदी के रूप में रखने की इच्छा को दर्शाती है। जॉन मेनार्ड केन्स ने इस धारणा का उपयोग मुद्रा की मांग के सिद्धांत की व्याख्या करने के लिए किया है। लोग मुद्रा की मांग रोजमर्रा के लेन देन के लिए लेन देन उद्देश्य, अप्रत्याशित तात्कालिक आवश्यकताओं की पूर्ति के लिए सावधानी उद्देश्य या अपनी वैकल्पिक परिसंपत्तियों जैसे बॉन्डों पर जोखिम तथा पुरस्कार की आशंसाओं के आधार पर सट्टा उद्देश्य करते हैं। मुद्रा की मांग का आय के साथ धनात्मक तथा ब्याज की दर के साथ ऋणात्मक संबंध होता है।
ब्याज की एक बहुत कम दर पर तरलता अधिमान पूर्णतया लोचदार हो जाता है। तरलता जाल। देखें तरलता जाल। पेज 70।
सियालती तरजीह, नकदी को अपने पास रखने की ख्वाहिश। जॉन मेनार्ड केन्स ने नकदी की तरजीह की बुनियाद पर अपना नज़रिया सूद पेश किया, जिसके मुताबिक नकद रखने के मामले में लोगों के तीन मकसद होते हैं। एक, लेन देन का मकसद, यानी रोज़ाना के अखराजात। दो, एहतियाती मकसद, यानी अनदेखे इत्तफाकी हालात से निमटना। तीन, सट्टाबाजी का मकसद, यानी सूदी शरह में तब्दीली से मुनाफा कमाना। ज़री मांग का लेन देन बराह रास्त आमदनी से मुताल्लिक़ होता है और सूद से मुनफी तौर पर मुताल्लिक़ होता है। सूद की इंतहाई कम सतह पर लामुतनाही लोच यानी सियालती शिकंजे में बदल जाती है। नेज़ देखिए सियालती शिकंजा।
Liquidity trap, a situation in which the rate of interest is so low that no one wants to hold interest-bearing assets and prefer to hold money. In this situation, the speculative demand for money is infinite or perfectly elastic. This means that people prefer to keep all their financial wealth in the form of money rather than alternative forms like interest-bearing bonds. Any increase in money supply by the central bank is absorbed by the people as money demand, thus making monetary policy ineffective or incapable of changing output. The concept of liquidity trap was given by John Maynard Keynes. तरलता जाल, ऐसी स्थिति जिसमें ब्याज की दर इतनी कम हो जाती है कि कोई भी ब्याज अर्जित करने वाली परिसंपत्तियों को रखना पसंद नहीं करता है, बल्कि नगद रखना पसंद करता है। इस स्थिति में सट्टा मांग अनंत या पूर्णतया लोचदार होती है। इसका अर्थ है कि लोग अपनी सारी वित्तीय संपत्ति अन्य वैकल्पिक रूपों जैसे ब्याज सहित बॉन्ड्स के रूप में रखने की बजाय मुद्रा के रूप में रखना पसंद करते हैं। केंद्रीय बैंक द्वारा मुद्रा की पूर्ति में कोई भी वृद्धि जनता द्वारा मुद्रा की मांग के रूप में अवशोषित कर ली जाती है, जिससे मौद्रिक नीति उत्पादन में परिवर्तन करने में अक्षम या प्रभावहीन हो जाती है। तरलता जाल की धारणा जॉन मेनार्ड केन्स के द्वारा दी गई थी।
सियालती शिकंजा। ऐसी सूरत हाल जहाँ सूद की शरह इतनी कम हो कि कोई शख्स सूद बरदार असासों को रखना पसंद ना करे और अपने पास नकद रखने को तरजीह दे। ऐसी सूरत में ज़र की सट्टेबाजी की तलब मुकम्मल लोच वाली होती है और इसे ज़री रसद बढ़ाकर भी नीचे नहीं लाया जा सकता। इस तरह ज़री पॉलिसी भी सियालती शिकंजे की सूरत हाल में नाकाम हो जाती है। ऐसी सूरत में लोग बॉन्डों के अंदर पैसा नहीं लगाते, बल्कि अपना रुपया पैसा नकद की शक्ल में रखते हैं। लोग बॉन्ड इसलिए नहीं खरीदते क्योंकि बॉन्ड खरीदने की सूरत में सरमाए के नुकसान का खतरा रहता है। इस शक्ल में ए बी सियालती शिकंजा है और तरजीही सियालत का खमीदा मुकम्मल तौर पर लोचदार है, जबकि अफकी महूर सूद की कम से कम शरह पर है।
Literacy, a social condition where persons aged 7 years and above can both read and write a language with understanding. It is not necessary for a person to have received formal education or passed minimum educational standard for being treated as literate. साक्षरता वो सामाजिक स्थिति जहां सात या इससे अधिक आयु वाले व्यक्ति जो किसी भाषा को समझकर पढ़ और लिख सकते हैं। साक्षर होने के लिए व्यक्ति का औपचारिक शिक्षा प्राप्त करना या न्यूनतम शैक्षिक स्तर को उत्तीर्ण करना आवश्यक नहीं है।
ख़वानदगी ये एक ऐसी समाजी हालत है जिसमें सात साल या उससे ज़्यादा की उम्र वाले लोग किसी ज़बान को समझकर पढ़ और लिख सकते हैं। किसी शख्स के लिए ये ज़रूरी नहीं कि वो रस्मी तालीम भी हासिल करे, यानी ख्वांदा होने के लिए तालीम के किसी दर्जे को पास करना ज़रूरी नहीं है।
Literacy rate. It is defined as the percentage of literates to the total population aged 7 years and above. Literacy rate is equal to number of literates divided by population aged 7 plus multiplied by 100. साक्षरता दर इसे सात या इससे अधिक आयु की कुल जनसंख्या में साक्षर लोगों के प्रतिशत के रूप में परिभाषित किया जाता है। साक्षरता दर बराबर साक्षरों की संख्या भाग सात या इससे अधिक उम्र वाले व्यक्तियों की जनसंख्या गुणा एक सौ।
शरह ख्वांदगी कुल आबादी में सात साल या उससे ज़्यादा उम्र वाले ख्वांदा लोगों का फ़ीसद है। शरह ख्वांदगी बराबर ख्वांदा अफराद की तादाद बटा सात साल या उससे ज़्यादा उम्र की आबादी गुणा सौ।
Livelihood means of earning for living which provides basic necessities of life. In India, agriculture is an important source of livelihood for majority of the people. Page 71. आजीविका जीविका उपार्जन के साधन जिससे जीवन की मूलभूत आवश्यकताएँ पूरी होती हैं। भारत में कृषि बहुसंख्यक आबादी की आजीविका का महत्वपूर्ण स्रोत है।
माश ज़िंदगी गुजारने के लिए आमदनी या कमाई के ज़राए ताकि ज़िंदगी की बुनियादी ज़रूरियात पूरी हो सकें। हिंदुस्तान में लोगों की अक्सरियत के लिए माश का अहम ज़रिया ज़राअत है।
Loan Amount of money lent by the banks and financial institutions to individuals or institutions at a particular rate of interest. Loans are classified on the basis of use and time period. A loan is also known as borrowing. उधार बैंकों और वित्तीय संस्थाओं द्वारा व्यक्तियों और संस्थाओं को निश्चित ब्याज दर पर उधार दी जाने वाली धनराशि। उधार को इसके उपयोग और समयावधि के आधार पर वर्गीकृत किया जाता है। उधार को ऋण भी कहा जाता है।
कर्ज बैंकों या माली इदारों के ज़रिए किसी ख़ास शरह सूद पर अफराद या इदारों को कर्ज दी गई रकम। कर्ज की ज़िम्राबंदी इस्तेमाल और मियाद की बुनियाद पर की जाती है। कर्ज लेने के लिए अंग्रेज़ी में बोरोइंग यानी उधार का लफ्ज़ इस्तेमाल होता है।
Long run. It does not refer to calendar length of time, but is an analytical notion of time in economics. In microeconomics, long run refers to a period where for a firm none of the factors of production are fixed. In macroeconomics, long run refers to a period where all prices are flexible in an economy. दीर्घावधि इसका अभिप्राय समय की कैलेंडर अवधि से नहीं, बल्कि अर्थशास्त्र में समय की एक विश्लेषणात्मक धारणा है। व्यष्टिगत अर्थशास्त्र में दीर्घावधि समय की वो अवधि है जिसमें एक फर्म के लिए उत्पादन का कोई भी साधन स्थिर नहीं है। समष्टिगत अर्थशास्त्र में दीर्घावधि समय की वो अवधि है जिसमें अर्थव्यवस्था में सभी कीमतें लोचशील हो जाती हैं।
तवील मुद्दत, वक्त का ऐसा वक्फा जो किसी शख्स को इत्तलाआत हासिल करने और अपनी पसंद का फैसला करने के लिए काफ़ी हो। माइक्रो Economics में तवील मुद्दत का मतलब है जहाँ फर्म में पैदावार के अवामिल मुकर्रर ना हो। मैक्रो Economics में तमाम कीमतें मईशत में तग़य्युर पज़ीर होती हैं।
Long run cost curve. Envelope curve of the short run cost curves. Since all factors of production are variable in the long run, all costs are variable. The long run average total cost curve LATC is drawn by varying the amount of all factors of production. However, because each short-run average total cost curve SATC corresponds to a different level of the fixed factors of production, the LATC is constructed by taking the lower envelope of all the SATCs. दीर्घावधि लागत वक्र लघु अवधि के लागत वक्र का आवरण वक्र क्योंकि दीर्घावधि में उत्पादन के सभी कारक परिवर्ती होते हैं, सभी लागतें भी परिवर्तित होती हैं। दीर्घावधि में कुल औसत लागत वक्र उत्पादन के सभी कारकों में परिवर्तन करके बनाया जाता है, क्योंकि प्रत्येक लघु अवधि कुल औसत लागत वक्र के उत्पादन के नियत कारकों के विभिन्न स्तर के अनुरूप होता है। इसीलिए दीर्घावधि में कुल औसत लागत वक्र सभी लघु अवधियों के कुल औसत लागत वक्रों के निचले आवरण से बनाया जाता है।
तवील मुद्दती लागत खमीदा। ये मुख्तसर मुद्दती लागत ख़तों का घेरने वाला खमीदा यानी एनवेलप कर्व है, जो कि पैदावार के तमाम अवामिल तवील मुद्दत में मुतग़य्यिर हो जाते हैं, इसलिए तमाम लागतें भी मुतग़य्यिर हो जाती हैं। तवील मुद्दती औसत लागत खमीदा पैदावार के तमाम अवामिल की मिकदार के इख्तलाफ दिखाते हुए खींचा जाता है। बहरहाल, क्योंकि हर मुख्तसर मुद्दती औसत कुल लागत यानी एस ए टी सी पैदावार के मुकर्ररा अवामिल की एक मुख्तलिफ सतह के मुताबिक होता है, इसलिए एल ए टी सी की तामीर तमाम एस ए टी सीज़ की निचले घेरे यानी लोअर एनवलप को लेकर की जाती है।
Lorenz curve, a curve that shows the inequality of income. This is a graphical method for representing income disparities as if all individuals earn similar level of incomes. The Lorenz curve for such individuals would be a straight diagonal line called the line of equality.
If there is any inequality, then the Lorenz curve falls below the line of equality. The total amount of inequality can be summarized by the Gini coefficient, which is the ratio between the area enclosed by the line of equality and the Lorenz curve, and the total triangular area under the line of equality. Gini coefficient is equal to area of OCA divided by area of the triangle OCD. Lorenz वक्र ये वक्र आय में असमानता को दर्शाता है। ये आय के विक्षेपण को मापने की एक आलेखीय विधि है। यदि सभी व्यक्ति एक समान आय अर्जित करते हैं तो ऐसे व्यक्तियों के लिए लॉरेंज वक्र एक सीधी विकर्ण रेखा होगी, जिसे समानता की रेखा कहा जाता है। यदि असमानता होती है तो लॉरेंज वक्र समानता की रेखा के नीचे होता है। विषमता की कुल मात्रा को गिनी गुणांक द्वारा प्राप्त किया जाता है, जो समानता की रेखा और लॉरेंज वक्र से घिरे क्षेत्रफल तथा समानता की रेखा के अधीन त्रिभुजाकार क्षेत्रफल के बीच का अनुपात है। गिनी गुणांक बराबर OCA का क्षेत्रफल भाग OCD त्रिभुज का क्षेत्रफल। पेज 72।
लॉरेंस खमीदा ये एक ऐसा खत मनहनी है जो आमदनी, दौलत या माहसल की नाबराबरी को दिखाता है। ये इंतशार यानी डिस्पर्जन की पैमाइश को दिखाने का एक ग्राफ तरीका है। अगर तमाम अफराद आमदनी की एक ही सतह को हासिल करते हैं तो ऐसे सभी अफराद के लिए लॉरेंस खमीदा एक मुस्तकीम तरी ख़त होगा जिसे ख़त मसावात यानी लाइन ऑफ इक्वालिटी कहा जाता है। अगर कोई नाबराबरी होती है तो लॉरेंस ख़त खमीदा मसावात से नीचे चला जाता है। अदम मसावात की कुल मिकदार को गिनी ज़रीब यानी गिनी कोएफिशिएंट के ज़रिए मुख्तसर कर दिया जाता है, जो ख़त मसावात और लॉरेंस खमीदा से घिरे रकबे के दरमियान निस्बत और ख़त मसावात के तहत आने वाला मुसल्लसी रकबा है। गिनी ज़रीब बराबर ओ ए सी का इलाका बटा मुसल्लस ओ सी डी का इलाका।
Lottery method. One of the methods by which sample items are selected randomly in such a way that each item has an equal chance of getting selected from the universe.
In this method, each item is assigned a unique number and then thoroughly mixed. The required number of items is randomly selected by drawing lots. Lottery विधि यादृच्छिक रूप से प्रतिदर्श मदों को चयन करने की एक विधि है जिसमें प्रत्येक मद को समष्टि से चुने जाने का समान अवसर मिलता है। इस विधि में प्रत्येक मद को एक विशेष संख्या से निर्दिष्ट कर दिया जाता है और इसके बाद इन्हें भली प्रकार मिला दिया जाता है। ड्रॉ निकालकर मदों की अपेक्षित संख्या को यादृच्छिक रूप से चुन लिया जाता है।
करा अंदाजी तरीका। ये भी एक तरीका है। इसके ज़रिए नमूने के आइटम बिला मंसूबा इस तरह चुन लिए जाते हैं कि हर आइटम के चुने जाने का इत्तेफाक यकसा होता है। इस तरीके पर आइटम को एक अलग नंबर दे दिया जाता है और फिर सब नंबरों को अच्छी तरह मिला दिया जाता है। तमाम आइटमों के मतलूब नंबर का इंतखाब बिला किसी तखसीस के कराअंदाजी से किया जाता है।
Lump sum tax. A tax of a fixed amount that is levied on persons or firms regardless of the level of their incomes or profits. एक मुश्त कर एक निश्चित राशि का कर जो लोगों की आय के स्तर पर ध्यान दिए बिना लगाया जाता है।
यकमुश्त टैक्स। ये एक तयशुदा रकम वाला टैक्स है जो किसी शख्स पर आमदनी की कमी बेशी का लिहाज किए बगैर लगाया जाता है। इस टैक्स से उन लोगों की हौसला शिकनी नहीं होती जो पैसा कमाना और बढ़ाना चाहते हैं।
Luxury goods commodities which meet human desires beyond immediate needs. Examples of such commodities are air conditioners, expensive phones or expensive cars. विलासिता वस्तुएँ वे वस्तुएँ जो आधारभूत अथवा तात्कालिक आवश्यकताओं से परे मानवीय इच्छाओं की पूर्ति करती हैं। ऐसी वस्तुओं के उदाहरण हैं एयर कंडीशनर, महँगे फोन या महँगी कारें हैं।
अशियाए तईश। वो अशिया जो ज़रूरी ज़रूरियात के परे इंसानी ख्वाहिशात की तकमील करती हैं, जैसे कार, रेफ्रिजरेटर, एयर कंडीशनर्स वगैरह।
Trilingual Dictionary. You were just listening to this presentation. Project Coordination Rajesh Nimesh.
Subject coordination Dr. Nirja Rashmi. Project advice Dr. Bharti Kaushik. Technical coordination Batilang Lyngdoh. Framework advice Ajit Horo. Production coordination Vandana Arimardan. Assistance in production Kusum Lata. Produced and directed by Vimlesh Chaudhary. And this presentation is brought to you by CIET NCERT, New Delhi, India.